दूध पीना सेहत के लिए फायदे मंद है और सेहत के लिहाज से इसे अमरत के समान माना जाता है लेकिन इसका सेवन अगर सही तरीके से न किया जाए तो ये आपको नुकसान भी पहुँचा सकता है जानिये दूध पीते समय किन बातों का खास ध्यान रखना सरूरी है कई लोगों की आदत होती है भोजन के बाद दूद पीने की लेकिन खाना खाने के तुरंत बाद कभी भी दूद का सेवन नहीं करें इसे पचने में समय लगता है और आपको भारीपन महसूस होता है जब भी आप भोजन के बाद दूद पी रहे हैं, तो आधा भोजन ही करें, वरना पाचन समंधी समस्या से आप परिशान हो सकते हैं, खास तोर से रात में इसका ध्यान रखें. खते या नमकीन चीजों का सेवन दूद पीने के आदे घंटे या एक घंटे पहले ही कर लें, या फिर दूद पीने के बाद करें, अगर ऐसा नहीं किया, तो ब्लोटिंग या दकार आने की समस्या हो सकती हैं. प्यास और बैंगन के साथ कभी भी दूद का सेवन ना करें, इनमें मौजूद रसायन आपस में क्रिया कर त्वचा सम्मन्धी रोक पैदा करते हैं, इसलिए इनके सेवन में कुछ समय का अंतर जरूर रखें. मचली या मास के साथ कभी भी दूद न लें, इससे आपको त्वचा पर सफिर धबे, ल्यूकोडर्मा की परिशानी हो सकती है. इसके अलावा इन दोनों में ही पोटीन होता है, जिससे पाचन में ज्यादा समय लगता है. अगर आप ताकत और पोशन के लिए दूद पी रहे हैं, तो गाए का दूद लें, लेकिन अगर वजन बढ़ाना है, तो भैस के दूद का प्रयोग करें. लेकिन भैस का दूद कफ बढ़ाने का काम भी करता है, इसका खास खयाल रखें. कभी भी ठंडा दूद ना पियें, ना ही इसमें चीनी का इस्तिमाल करें. ठंडा दूद धीरे पचता है, जिससे पेट में गैस बन सकती है, और चीनी पोशक तत्वों को खत्म कर देती है, और पाचन में समस्या पैदा करती है.